पीछे कुछ डिफरेंसेस आपको दिख रहे हैं आज के प्रैक्टिस में? हाँ, आपने सही पकड़ा कि नेट पीछे नहीं दिख रहा है। हाँ, वही नेट जिसके बारे में हमने पिछले पंद्रह बीस दिन पहले एक वीडियो बताया था ना कि हमने भी नेट पैक कर दिया है, हमारे यहाँ इससे पहले पैक पैक नेट नहीं था। तो कल शाम तक तो नेट सही था, जैसे था वैसे था। रात में किसी ने गायब कर दिया, मतलब आप ये कह सकते हैं कि हमारा नेट चोरी होगा हो गया। यही प्रॉब्लम होती है जब आप Rural Area में कोई काम करते हो और अच्छा काम करने की कोशिश करते हो। हमारा नेट चोरी हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर से नेट आएंगे, फिर से प्रैक्टिस होंगे, एक हफ्ते में के अंदर फिर से नया नेट आ जाएगा, फिर से प्रैक्टिस स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन बड़ी चैलेंजेस रहती हैं अगर आप Rural Area में Academy चलाते हो या कोई अच्छा काम करने की कोशिश करते हो। हमने सोचा वो भी खुशी थी, वो भी आपको अपने वीडियो के माध्यम से दिखाया था, तो ये भी दिखा दे रहा हूँ। और प-, पहले तो मैं कभी डिस्क्लोज़ नहीं करता था, लेकिन आज कुछ चीज़ें मैं डिस्क्लोज़ कर रहा हूँ। मैं पिछले छः साल से cricket academy चला रहा हूँ। हमारे यहाँ ज्वाइनिंग का कोई भी एडमिशन फ़ीस नहीं है, मतलब कि एक भी रुपया एडमिशन फ़ीस का बच्चों से नहीं लिया जाता। उसके साथ साथ हमारे यहाँ कोई मंथली फ़ीस नहीं है। जो बच्चों का जिसका पास जितनी हैसियत होती है उसके अकॉर्डिंग वो बॉल का कलेक्ट करता है, ठीक ना। वो कलेक्शन भी बच्चे करते हैं, मैं कलेक्शन नहीं करता हूँ। उसके बाद जो कम पड़ता है बॉल में वो मैं मिला देता हूँ। और Nets, सीमेंट्स, बाकी ग्राउंड की फैसिलिटी मैं अपने पर्सनल एक्सपेंस या मैं पर्सनल खर्चे से करता हूँ, ठीक है। तो लेकिन उसके बाद भी कुछ लोगों को प्रॉब्लम है, पता नहीं क्यों कि क्या ऐसी हरकतें करते हैं। जिसने भी किया है ये गलत किया है और बहुत गलत किया है। उसका परिणाम नीचे नीचे वाले तो कुछ नहीं कर सकते, लेकिन ऊपर वाले हैं और उनसे हमको आपको सभी को डरना चाहिए कि अगर आप कोई प्योर हार्ट से कोई काम करता है ना, और जिस तरह ईमानदारी से हम, मैं और मेरे बच्चे लगे हुए हैं प्रैक्टिस में और बाकी चीज़ें में, क्योंकि ये नेट मैंने मंगाया, पैसा मेरा था, लेकिन जिस तरीके से लगाया, जिस उस उत्साह से बच्चों ने लगाया, क्योंकि सारी मेहनत उनकी थी। और उसके बाद कष्ट होता है, क्योंकि अब देखिए सीज़न स्टार्ट है, अब एक हफ्ते भी प्रैक्टिस बाधित हुई तो एक हफ्ते तो प्रैक्टिस बच्चों की बाधित हुई ही। और फिर से हम गिर, जैसे क्या है ना, जब पिछले छः साल से मैं Academy चला रहा हूँ तब से मैं चैलेंजेस ही देख रहा हूँ। पहले मेरा ग्राउंड दूसरा था, फिर ग्राउंड चेंज किया, बाकी चेंजेस आते रहते हैं। और क्योंकि मेरी अब सोलह हज़ार यूट्यूब पे फैमिली है, तो उनसे सारी इन्फॉर्मेशन, सारी चीज़ें शेयर करना ज़रूरी होता है। चाहे सुख हो वो भी, म, म, कोई हैप्पीनेस होगा, कोई खुशी वाली बात होती तो वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे, और कुछ गलत होगा तो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो आज फिर भी स्माइल करते हैं यार, क्या है, आ, कोई किस्मत नहीं ले जाता किसी का। नेट गया है, हो सकता है कि नेट कुछ दिन विदाउट नेट का हम और कुछ अच्छा सीखें और अच्छा ग्रो करें, या जो नया नेट आया वो अलग किस्मत लेकर आया आए और उसकी वजह से हम और आगे ग्रो करें और आगे बढ़ें। तो जो हमारा इंटेंशन है, उद्देश्य है ना, वो कोई हमसे नहीं छीन सकता और कोई दिक्कत नहीं यार, स्माइल करते रहो, आते जाते रहेंगे। Nets एक, एक बार चोरी हुआ है, मे भी हो सकता है फिर लगाए फिर गायब हो जाए, हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, स्माइल करते रहें। और जिस तरीके से आपका प्यार मिला है वो मिलता रहे बस। बाकी आप लोगों का अब सोलह हज़ार हुआ है, अभी एक लाख हो जाएगा, आप ही के थ्रू हमको इतना पैसा आने लगेगा, हर महीने हर दिन हम नेट चेंज कर सकते हैं। इसीलिए देखिए मेरा यूट्यूब पे मेन काम करने का मतलब यही है कि अगर मेरे पास कुछ फंड आएगा तो मेरे बच्चों की हेल्प ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। इससे पहले मैं कभी नहीं कहता था क्योंकि मेरे पास काफ़ी क्वेश्चंस आते थे ना, आपकी Academy की फ़ीस कितनी है, फ़ीस कितनी है, फ़ीस कितनी है। और जब मैंने फ़ीस एडमिशन कुछ डिसाइड ही नहीं किया है तो कैसे बताऊं कि मैं Academy की फ़ीस कितनी है या एडमिशन चार्जेस कितने हैं, ये तो मेरा कभी था ही नहीं। और बाकी चीज़ें क्या चैलेंजेस लाइफ में आते रहते हैं, यही चैलेंजेस हैं। और जैसे ऐसा नहीं है जैसे कि ना सब अपने लाइफ में परेशान है, सबको कोई ना कोई चैलेंजेस है। तो हमारा चैलेंजेस आज का ये था, आप देख सकते हैं। तो नेट चोरी हो गया है, अब कोशिश है एक दो दिन बाद, क्योंकि हमको लाना पड़ता है या बनारस से या मेरठ से नेट मंगवाना पड़ता है। अब ठीक है, फिर से पैसे कलेक्ट करेंगे, क्योंकि हम मैं फाइनेंशियली रूप से ना कमज़ोर हूँ ना बहुत ज़्यादा सक्षम हूँ कि इतना कर सकूँ, ठीक है ना। लेकिन फाइनेंशियली रूप से मैं मजबूत हूँ, इतना मजबूत हूँ कि Nets अगर चोरी हुआ है तो उसको मैं अपने पैसे से भी चेंज कर सकता हूँ। लेकिन मेरी कोशिश ये थी कि अगर ये नहीं हुआ होता तो कोई दूसरी फैसिलिटी में बढ़ा देता अपने पैसे से। अब जो मैं नेट में लगाऊंगा वो किसी और चीज़ में लगा सकता था, जैसे और फैसिलिटी बढ़ा।